साथियों, vaccine की सेफ्टी देश के हर नागरिक को मिले, हमें लगातार प्रयास करते रहना है। कई जगहों पर vaccine hesitancy को खत्म करने के लिए कई संगठन, सिविल सोसाइटी के लोग आगे आए हैं और सब मिलकर के बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। चलिए हम भी आज एक गांव में चलते हैं और उन्हीं लोगों से बात करते हैं vaccine के बारे में। मध्य प्रदेश के बैतूल जिले के डुलारिया गांव चलते हैं। हेलो,
नमस्कार।
नमस्ते जी।
मेरा नाम राजेश हिरावे, ग्राम पंचायत डुलारिया, भीमपुर ब्लॉक।
राजेश जी, मैंने फ़ोन इसलिए किया कि मैं जानना चाहता था कि अभी आपके गांव में अब कोरोना की क्या स्थिति है।
सर, यहाँ पे कोरोना की स्थिति तो अभी ऐसा कुछ नहीं है यहाँ।
अभी लोग बीमार नहीं है?
जी।
गांव की जनसंख्या कितनी है, कितने लोग हैं गांव में?
गांव में 462 पुरुष है और 332 महिला है।
अच्छा राजेश जी, आपने vaccine ले ली क्या?
नहीं सर, अभी नहीं लिया।
अरे क्यों नहीं लिया?
सर जी, यहाँ पे कुछ लोगों ने कुछ व्हाट्सएप पे ऐसा भ्रम डाल दिया गया कि उससे लोग भ्रमित हो गए सर जी।
तो क्या आपके मन में भी डर है?
जी, सब पूरे गांव में ऐसा भ्रम फैला दिया था सर।
अरे रे रे, ये क्या बात की आपने। देखिए राजेश जी, मेरा आपको भी और मेरे सभी गांव के भाई बहनों को यही कहना है कि डर है तो निकाल दीजिए।
जी। जी।
हमारे पूरे देश में 31 करोड़ से भी ज़्यादा लोगों ने vaccine का टीका लगवा लिया है।
जी।
आपको पता है ना, मैंने खुद ने भी दोनों डोज लगवा लिए हैं।
जी सर।
अरे मेरी माँ तो करीब करीब 100 साल की है, उन्होंने भी दोनों डोज लगवा लिए हैं। कभी कभी किसी को इससे बुखार वगैरह आता है, पर वो बहुत मामूली होता है, कुछ घंटों के लिए ही होता है। देखिए, vaccine नहीं लेना बहुत खतरनाक हो सकता है।
जी।
इससे आप खुद को तो खतरे में डालते ही हैं, साथ ही में परिवार और गांव को भी खतरे में डाल सकते हैं।
जी।
और राजेश जी, इसलिए जितना जल्दी हो सके vaccine लगवा लीजिए और गांव में सबको बताइए कि भारत सरकार की तरफ से मुफ्त vaccine दी जा रही है और 18 वर्ष से ऊपर के सभी लोगों के लिए ये मुफ्त vaccination है।
जी जी।
तो ये आप भी गांव में लोगों को बताइए और गांव में ये डर का तो माहौल का कोई कारण ही नहीं है।
कारण यही सर, कुछ लोगों ने ऐसी गलत अफवाह फैला दी जिससे लोग बहुत ही भयभीत हो गए। उसका उदाहरण देते जैसा उस vaccine को लगाने से बुखार आना, बुखार से और बीमारी फैल जाना, मतलब आदमी की मौत हो जाना, यहाँ तक के वो अफ़वाह फैलाई।
ओहो हो हो, देखिए आज तो इतने रेडियो, इतने टीवी, इतनी सारी खबरें मिलती हैं और इसलिए लोगों को समझाना बहुत सरल हो जाता है। और देखिए मैं आपको बताऊं, भारत के अनेक गांव ऐसे हैं जहां सभी लोग vaccine लगवा चुके हैं, यानी गांव के 100% लोग। जैसे मैं आपको एक उदाहरण देता हूं, कश्मीर में बांदीपोरा जिला है।
जी।
इस बांदीपोरा जिले में एक व्यवन गांव के लोगों ने मिलकर 100% 100% vaccine का लक्ष्य बनाया और उसे पूरा भी कर दिया। आज कश्मीर के इस गांव के 18 साल से ऊपर के सभी लोग टीका लगवा चुके हैं। नागालैंड के भी 3 गांवों के बारे में मुझे पता चला कि वहां भी सभी लोगों ने 100% 100% टीका लगवा लिया है।
जी जी।
राजेश जी, आपको भी अपने गांव, अपने आसपास के गांव में ये बात पहुंचानी चाहिए। और आप भी जैसे कहते हैं भ्रम है, बस ये भ्रम ही है।
जी जी।
तो भ्रम का जवाब यही है कि आपको खुद को टीका लगा करके समझाना पड़ेगा सबको। करेंगे ना आप?
जी सर।
पक्का करेंगे?
जी सर। जी सर, आपसे बात करने से मुझे ऐसा लगा कि मैं खुद भी टीका लगाऊंगा और लोगों को इसके बारे में आगे बढ़ाऊंगा।
अच्छा, गांव में और भी कोई है जिनसे मैं बात कर सकता हूँ?
जी है सर।
कौन बात करेगा?
हेलो सर, नमस्कार।
नमस्ते जी, कौन बोल रहे हैं?
मेरा नाम है किशोरी लाल धुर्वे।
तो किशोरीलाल जी, अभी राजेश जी से बात हो रही थी और वो तो बड़े दुखी होकर के भी बता रहे थे कि vaccine को लेकर लोग अलग अलग बातें करते हैं।
जी सर। जी।
आपने भी ऐसा सुना है क्या?
हाँ, सुना तो हूँ सर वैसा।
क्या सुना है?
क्योंकि यह है सर, ये पास में महाराष्ट्र है, तो उधर से कुछ रिश्तेदारी से जुड़े लोग मतलब कुछ अफवाह फैलाते कि vaccine लेने से लोग मर रहे हैं, कोई बीमार हो रहे हैं। इस तरह लोगों के पास ज़्यादा भ्रम है सर, इसलिए नहीं ले रहे।
नहीं, कहते हैं क्या है, अब कोरोना चला गया ऐसा कहते हैं?
जी।
कोरोना से कुछ नहीं होता ऐसा कहते हैं?
नहीं, कोरोना चला गया नहीं बोलते सर, कोरोना तो है बोलते, लेकिन vaccine जो लेते हैं उससे मतलब बीमारी हो रहे और मर रहे, ये स्थिति बताते सर वो।
अच्छा, vaccine के कारण मर रहे हैं।
अपना क्षेत्र आदिवासी क्षेत्र है सर, ऐसे भी लोग इसमें जल्दी डरते हैं, जो भ्रम फैला देते इस कारण से मतलब लोग नहीं ले रहे सर vaccine.
देखिए किशोरलाल जी, ये अफवाहें फैलाने वाले लोग तो अफवाहें फैलाते रहेंगे।
जी हाँ सर। जी।
हमें तो ज़िंदगी बचानी है, अपने गांव वालों को बचाना है, अपने देशवासियों को बचाना है। और ये अगर कोई कहता है कि कोरोना चला गया तो ये भ्रम में मत रहिए।
जी।
ये बीमारी ऐसी है, ये बहुरूपिये वाली है, वो रूप बदलती है, नए नए रंग रूप करके पहुंच जाती है।
जी सर। जी।
और उसमें बचने के लिए हमारे पास दो रास्ते हैं। एक तो कोरोना के लिए जो प्रोटोकॉल बना है, मास्क पहनना, साबुन से बार बार हाथ धोना, दूरी बनाए रखना, और दूसरा रास्ता है इसके साथ साथ vaccine का टीका लगवाना, वो भी एक अच्छा सुरक्षा कवच है, तो उसकी चिंता करिए।
जी।
अच्छा किशोरलाल जी, ये बताइए, जब लोग आपसे बातें करते तो आप कैसे समझाते हैं लोगों को?
जी सर।
आप समझाने का काम करते हैं कि आप भी अफवाह में आ जाते हैं?
अरे समझाए क्या, वो लोग ज़्यादा हो जाते सर तो हम भी भयभीत में आ जाते ना सर।
देखिए किशोरलाल जी, मेरी आपसे बात हुई है, आज आप मेरे साथी हैं, आपको डरना नहीं है और लोगों के डर को भी निकालना है।
जी सर।
निकालोगे?
जी निकालेंगे सर, लोगों के डर को भी निकालेंगे सर, मैं स्वयं भी खुद लगाऊंगा।
देखिए, अफवाहों पर बिल्कुल ध्यान न दें।
जी।
आप जानते हैं हमारे वैज्ञानिकों ने कितनी मेहनत करके vaccine बनाई है।
हाँ जी सर।
साल भर रात दिन इतने बड़े बड़े वैज्ञानिकों ने काम किया है, और इसलिए हमें विज्ञान पे भरोसा करना चाहिए, वैज्ञानिकों पर भरोसा करना चाहिए, और ये झूठ फैलाने वाले लोगों को बार बार समझाना चाहिए कि देखिए भाई ऐसा नहीं होता है, इतने लोगों ने vaccine ले लिया है, कुछ नहीं होता है।
जी।
और अफवाहों से बहुत बच कर के रहना चाहिए, गांव को भी बचाना चाहिए।
जी।
और राजेश जी, किशोरीलाल जी, आप जैसे साथियों को तो मैं कहूँगा कि आप अपने ही गांव में नहीं और गांवों में भी इन अफवाहों को रोकने का काम कीजिए और लोगों को बताइए मेरे से बात हुई है, बता दीजिए, मेरा नाम बता दीजिए।
जी सर। बताएंगे सर और समझाएंगे लोगों को और स्वयं भी लेंगे।
देखिए, आपके पूरे गांव को मेरी तरफ से शुभकामनाएं दीजिए और सभी से कहिए कि जब भी अपना नंबर आए vaccine जरूर लगवाएं।
जी सर। जी। ठीक है सर।
मैं चाहूँगा कि गांव की महिलाओं को, हमारी माताओं बहनों को इस काम में ज़्यादा से ज़्यादा जोड़िए और सक्रियता के साथ उनको साथ रखिए।
जी सर। जी।
कभी कभी माताएं बहनें बात कहती हैं ना, लोग जल्दी मान जाते हैं।
जी।
आपके गांव में जब टीकाकरण पूरा हो जाए तो मुझे बताएंगे आप?
हाँ बताएंगे सर।
पक्का बताएंगे?
जी।
देखिए, मैं इंतजार करूंगा आपकी चिट्ठी का।
जी सर।
चलिए राजेश जी, किशोर जी, बहुत बहुत धन्यवाद, आपसे बात करने का मौका मिला।
धन्यवाद सर, आपने हम बात किया है, बहुत बहुत धन्यवाद आपको भी।